Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, मेरे एक व्यूअर्स ने, एक सब्सक्राइबर ने मुझसे कमेंट करके एक क्वेश्चन पूछा है कि सर मैं एक shorts क्रिएटर हूँ, यूट्यूब पर मेरा shorts का चैनल है और मैं अभी तक shorts फंड के थ्रू अर्निंग कर रहा था अपनी शॉर्ट वीडियो से और मेरा चैनल मोनेटाइज भी नहीं है, लेकिन जब से YouTube shorts monetization शुरू हुआ है तो क्या मैं अब भी शॉर्ट फंड के थ्रू अर्निंग कर सकता हूं? और सर मुझे एक नोटिफिकेशन भी आया था यूट्यूब शॉर्ट मोनेटाइजेशन की टर्म्स को एक्सेप्ट करने का, पर मुझसे गलती से वो डिसमिस हो गया, तो क्या अब मैं कैसे उसे एक्सेप्ट करूँ? प्लीज़ मुझे इसके बारे में बता दीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपके साथ भी इस तरीके की प्रॉब्लम है, आपको भी इस तरीके के डाउट्स हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपके ये सारे डाउट्स क्लियर करने वाला हूं। और अगर आपको भी नोटिफिकेशन नहीं आया यूट्यूब टर्म्स को एक्सेप्ट करने का, या फिर आपसे भी गलती से डिसमिस हो गया है, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे उनको एक्सेप्ट करना है। सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरे आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी एक शॉर्ट क्रिएटर हैं और आप भी यूट्यूब पर शॉर्ट फंड के थ्रू अब तक अर्निंग कर रहे थे और आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है, तो अब शॉर्ट Monetization शुरू होने के बाद आप अपने चैनल से अर्निंग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अब आपको यूट्यूब शॉर्ट Monetization की जो पॉलिसीज़ हैं उनको, उसका जो क्राइटेरिया है वो आपको पूरा करना पड़ेगा। आपको अपने चैनल के ऊपर, शॉर्ट चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और पिछले 90 डेज़ में 10 मिलियन व्यूज़ आपकी वीडियोस के ऊपर कंप्लीट करने पड़ेंगे। उसके बाद ही आप अपने चैनल को मोनेटाइज करवा सकते हैं और उससे फिर आप अर्निंग कर पाएंगे। और यहीं पे अगर आपका चैनल अगर मोनेटाइज था पहले से ही और आप उससे शॉर्ट फंड के थ्रू अर्निंग कर रहे थे, तो वो अर्निंग तो आपकी एज it is चलती रहेगी, उसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। अब बात करते हैं कि अगर आपके जो यूट्यूब की जो ये शॉर्ट Monetization पॉलिसीज़ को टर्म्स को एक्सेप्ट करने का जो ऑप्शन है, अगर वो आपसे डिसमिस हो गया है, ये वो नोटिफिकेशन आपको नहीं आया है, तो आपको वो कैसे करना है उन टर्म्स को एक्सेप्ट। तो इसके मैं दो तरीके आपको बताने जा रहा हूँ। एक तो आपके वाई टी स्टूडियो में जो Monetization का ऑप्शन होता है, जो यहाँ पे अर्न का ऑप्शन है, उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको शॉर्ट Monetization को एक्सेप्ट करने के वहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देने लग जाएगा, वहाँ से जाके आप एक्सेप्ट कर सकते हैं। या फिर आपको एक मेल भी मिला होगा कुछ दिन पहले या YouTube shorts ad revenue से रिलेटेड, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके सीख सकते हैं कि कैसे आप अपनी YouTube shorts term जो Monetization की टर्म्स हैं उनको एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.